इन लोगों के बयान पर मैं इतना ही कहना चाहूँगा, ये दुनिया बुरी है लोग यही कहते हैं, ये दुनिया मतलबी है लोग यही रहते हैं।
हम्म। हम्म।
कहने और करने की खूबी तो देखिए, काम वही करते हैं बदनाम वही करते हैं।
हम्म।
जो वहाँ पोस्टर लगाया जा रहा है या जो बीजेपी के लोग बोल रहे हैं
हम्म।
वो अपना भय प्रदर्शित कर रहे हैं कि तेली का तेल जले और फलाने का कलेजा फटे। तुम अभी शुरू नहीं किए और तुम्हारे यहाँ जंग शुरू है।
नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूं वसीम खान। देखिए, आज बिहार के साथ साथ देश की राजनीति का भी बड़ा दिन है, क्योंकि दिल्ली में जहां एक तरफ NDA की बैठक, वहीं दूसरे तरफ बेंगलुरु में विपक्षी दल, तमाम विपक्षी दल एक मंच पर हैं और एक बड़ी बैठक जो है वो चल रही है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए Vrishin Patel जी हैं, राजद के कद्दावर नेता हैं, बिहार के साथ साथ देश की सियासत को बहुत करीब से जानते हैं, समझते हैं और परखते भी हैं। Vrishin Patel जी, बेंगलुरु में एक बड़ी बैठक चल रही है, मगर उस बीच एक पोस्टर की एंट्री हुई है जिसमें जो पुल बिहार में गिरा था उसको लेकर के तस्वीर जो है वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की भी दर्शाई गई है। और बीजेपी के बिहार प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी कह रहे हैं कि बेंगलुरु में बुलाकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को अपमानित किया जा रहा है।
देखिए, ये जो भारतीय जनता पार्टी के लोगों का जो बयान आ रहा है, उस बयान को समझने की कोशिश कीजिए।
हाँ। हम्म।
इन लोगों के बयान पर मैं इतना ही कहना चाहूँगा, ये दुनिया बुरी है लोग यही कहते हैं, ये दुनिया मतलबी है लोग यही रहते हैं।
हम्म। हम्म।
कहने और करने की खूबी तो देखिए, काम वही करते हैं बदनाम वही करते हैं।
हम्म।
तो वर्तमान में जो वहाँ पोस्टर लगाया जा रहा है या जो बीजेपी के लोग बोल रहे हैं
हम्म।
वो अपना भय प्रदर्शित कर रहे हैं।
हम्म।
वहाँ विपक्ष विपक्षी एकता की बैठक हो रही है।
हम्म।
ये एक बाय एक बैठक नहीं हो रही, ये तो बहुत पहले घोषित प्रोग्राम है कि चौबीस के लोकसभा चुनाव के लिए विपक्षी एकता बनाना है और उस उन तमाम लोगों की बैठक बेंगलुरु में होगी।
हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी का कोई बैठक का कहीं कुछ था नहीं, लेकिन ये घबरा के कि अरे बाप रे बाप, अब तो जाने की बारी लगता है आ गया। ये अपनी मीटिंग को भी, NDA की मीटिंग को भी इन्होंने अट्ठाईस को ही, अठारह को ही रख दिया।
हम्म।
और कंपटीशन क्या कर रहे हैं, कि यूपीए में कम घटक दल हैं और NDA में ज़्यादा घटक दल हैं। यानी वोट में क्या होगा, जनता क्या फैसला करेगी, ये तो 24 का चुनाव करेगा। लेकिन कितने घटक दल किसके साथ हैं, उसमें ये चाहते हैं कि हम अभी ये बाजी मार लें। अरे भाई, सवाल है, आप लाख कोशिश कर लीजिए। मैं NDA के लोगों को कहना चाहता हूँ, एक बात लोग भूल जाते हैं, ये देश में राजनीतिक पार्टियों के अलावा जनता भी रहती है और राजनीतिक पार्टियां जो फैसला करती हैं उससे इतर देश की जनता भी एक फैसला करती है।
पर पर बीजेपी की तरफ से कहा जा रहा है कि जेडीयू लालू प्रसाद यादव को एज अ गारंटर यूज कर रही है, इस्तेमाल कर रही है।
ये क्या वो बोल रहे हैं?
हम्म,
मैंने पहले ही कहा आपको, आप उनकी बात में मत जाइए, कौन क्या बोल रहा है। हमारा जो प्रयास है विपक्षी एकता को एकजुट करने का,
हम्म।
आप उस प्रयास से घबराए हुए हैं।
पर एकजुट रह पाएंगे यह भी सवाल है, क्योंकि सीटों का जै-, जैसे ही आ, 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 लेखा जोखा होगा।
सब, सब, सवाल है, सवाल है कि रह पाएंगे, ये तो हाइपोथेटिकल है।
हम्म, हम्म।
हम क्या कर रहे हैं ये निश्चित है कि हम एकजुट रखने का प्रयास कर रहे हैं। हम तैरना, हम तैरना सीखेंगे कि नहीं सीखेंगे?
पर विपक्ष तो सवाल उठा रही है। हम्म,
हम तैरना सीखेंगे तो हो सकता है डूब जाएं,
हम्म।
लेकिन अगर डूबने का डर लगेगा तब तो तैरना हम कभी सीख नहीं पाएंगे।
पर विपक्ष तो सवाल उठा रही है कि जैसे सी, सीटों की बात आएगी, चेहरे की बात आएगी कि विपक्ष की तरफ से पीएम चेहरा, ताश के पत्ते की तरह बिखरेंगे आप लोग।
भाई तो उनको, अच्छा, मैं, मैं, मैं पहले भी कह चुका हूं, इसके लिए उनको मिठाई बांटने की आवश्यकता है।
हम्म,
चिंता किस बात की कर रहे?
हम्म,
हम बिखर जाएंगे तो उनके हक में जाएगा।
हम्म,
तो मैं पहले भी एक जुमला बोल चुका हूं कि तेली का तेल जले और फलाने का कलेजा फटे।
हम्म।
अगर हम बिखर जाएंगे तो NDA को चिंता किस बात की? उनको प्रसन्न होने की बात। वो प्रसन्न नहीं हो सकते, वो भीतर से डरे हुए हैं। वो भीतर से डरे हुए हैं कि हम लोग समाज को तोड़ रहे हैं। वो भीतर से डरे हुए हैं कि जो संविधान के खिलाफ हम लोग एक्ट कर रहे हैं, ये जो गांधी का जो आदर्श है कि ये, ये मुल्क हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई ये चारों बेटों का है, वो नहीं चाहते हैं, वो चाहते हैं कि यहाँ मनुस्मृति लागू हो।
अच्छा, एक आखिरी सवाल, NDA की बैठक हो रही है, उस बीच पशुपति कुमार पारस और चिराग पासवान में जो नोकझोंक चल रहा है, पशुपति कुमार पारस कह रहे हैं कि जो सीटों पर उनकी पार्टी के नेता चुनाव लड़े थे, जीते हैं, उसी सीट पर वो उम्मीदवार जो है वो खड़े करेंगे, चुनाव भी लड़ेंगे। चिराग पासवान दूसरी तरफ शर्तों के साथ आगे बढ़े हैं। क्या लगता है ये NDA गठबंधन किस ओर जाए?
मैं मैं आप आपको मैंने जो पहले जवाब दिया कि ये दुनिया बुरी है, लोग यही कहते हैं, दुनिया मतलबी है, लोग यही रहते हैं। कहने और करने की खूबी तो देखिए, काम वही करते हैं, बदनाम वही करते हैं, लड़ वो रहे हैं और तोहमत हम पर लगा रहे हैं कि आने वाले दिनों में ये लोग लड़ जाएगा। अरे भाई, हम जब लड़ेंगे तब लड़ेंगे, तुम तो अभी ही लड़ रहे हो, तुम अभी शुरू नहीं किए और तुम्हारे यहाँ जंग शुरू है। तुम अपनी चिंता करो, अपने घर को बचाने का प्रयास करो। वैसे ये तुम्हारा घर बचने वाला नहीं है, उस समय आ गया है और जो विपक्षी एकता है वो अटूट है और वो आने वाले 24 के चुनाव में अपना रंग दिखाएगा और मोदी को सत्ता से बहुत दूर ले जाएगा।
दूल्हा दूल्हा की बात हो रही है, विपक्ष की तरफ से दूल्हा कौन होगा? बहुत सारे, क्योंकि विपक्षी दल आ गए हैं और कई वरिष्ठ नेता भी उस विपक्षी दल की बैठक में शामिल हैं।
नहीं, सवाल है कि जब हम लोग एक साथ बैठे हैं तो दूल्हा कौन होगा वो तय हो जाएगा, वो उसके लिए दूसरे को चिंता करने की बात नहीं है। हम लोग वैसा ही दूल्हा चुनाएगा जो बारातियों को पसंद आए।
तो आपने सुना Vrishin Patel को स्पष्ट रूप से कहते नजर आ रहे हैं कि दूल्हा वैसा ही होगा जो बारातियों को भी पसंद आएगा। खैर, इस वीडियो में इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।